Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। दोस्तों आप सभी को गुड मॉर्निंग। दोस्तों आज से हम लोग एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। ऑलरेडी दोस्तों ये सीरीज आपकी चलती है, एक नया रूप हम लोग इसको दे रहे हैं। Lets crack science का practice set number one. Daily सुबह सवा दस बजे आप लोगों की क्लास होती है, आप लोगों को पता है, ठीक है। दोस्तों जनरल science केवल एएलपी Technician ही नहीं, चाहे आप लोग rrb je का उठा के देख लो, चाहे railway आरपीएफ का उठा के देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों का जनरल science, सामान्य विज्ञान railway के सभी एग्जाम के लिए। और मैं आपको बता दूं, सामान्य विज्ञान आप लोगों के सभी क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएंगे अगर आप लोग आराम से पढ़ रहे हो, ढंग से पढ़ रहे हो, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, पूरा हंड्रेड परसेंट मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। डेली आप लोगों को क्लास लेना और कुछ नहीं करना। दोस्तों इस सैटरडे, इस शनिवार को सुबह सवा दस बजे मैं एक जनरल science की फाउंडेशन क्लास भी लूंगा, लंबी क्लास लूंगा, जिससे आप एक थ्योरी क्लास हम लोग लेंगे। आप लोगों को पता पड़ेगा कितने आसानी से आप लोगों को science समझ में आ जाती है। सारे क्वेश्चन भी मैं आप लोग को करवा दूंगा सुबह सवा दस बजे। और जैसा कि मैंने आपको बोला था मैथ्स का, रीजनिंग का, तो बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आ रही है, तो दोस्तों यूट्यूब पे मैंने क्लास लगा दी है। इस संडे सुबह सवा दस बजे आपकी रीजनिंग की फाउंडेशन क्लास होगी आप लोगों की railway के सभी एग्जाम के लिए। पूरा ग्राफिक्स एनिमेशन से आप लोगों को पढ़ाया जाएगा, देखना मजा आ जाएगा, ठीक है। दोनों इसके लिए आप लोग क्लास के लिए रेडी रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की क्लास। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि इनमें से किसने रिफ्लेक्स एक्शन यानी प्रतिवर्ती क्रिया की खोज करी, कि हमारी बॉडी में ऐसा कोई एक्शन होता है, ऐसा कोई क्रिया होती है, ये किसने बताया, आप लोगों को बताना है। अब दोस्तों आप लोग समझिए रिफ्लेक्स एक्शन यानी प्रतिवर्ती क्रिया होती क्या है। आपने देखा होगा जब भी कोई मान लीजिए गर्म चीज पे आप लोग का हाथ लग जाता है तो आप तुरंत हाथ हटा लेते हो ना, या कांटे पे आप लोगों का पैर लग गया तुरंत पैर हटा लेते हो ना। इसी घटना को हम लोग बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन यानी प्रतिवर्ती क्रिया। तो दोस्तों ये हमारी बॉडी में ऐसे रिफ्लेक्स एक्शन होते हैं। ये डिस्कवरी किसने करी थी? मार्शल हॉल ने करी थी। क्या आप लोग बता सकते हो क्या हमारे कौन से ऑर्गन के द्वारा ये रिफ्लेक्स एक्शन कंट्रोल होता है? जल्दी से बताइए। दोस्तों हमारा जो ब्रेन होता है ना, ब्रेन, ब्रेन के पीछे मोटी सी नस निकलती है ना, जिसे आप लोग बोलते हैं स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरुरज्जु, उसके द्वारा आप लोगों के रिफ्लेक्स एक्शन कंट्रोल होते हैं। तो आप लोगों से कई बार एग्जाम में पूछा था रिफ्लेक्स एक्शन हमारे कौन से ऑर्गन के द्वारा कंट्रोल होते हैं, तो आप लोग बोलोगे स्पाइनल कॉर्ड, और हिंदी में आप लोग इसको बोलते हैं मेरुरज्जु। देखिए दोस्तों बहुत जनों को कंफ्यूजन होता है कि स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरुरज्जु और वर्टिब्रल कॉलम में डिफरेंस क्या है। दोस्तों बहुत डिफरेंस है। जैसे ये हमारा है ब्रेन, मस्तिष्क, इस मस्तिष्क के पीछे ये मोटी सी जो नस निकल रही है इसे आप लोग बोल रहे हैं स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरुरज्जु। दोस्तों इसको प्रोटेक्शन देने के लिए इसके चारों ओर क्या है, हड्डी है। ये जो हड्डी है ना, इसे बोलते हैं वर्टिब्रल कॉलम, यानी मेरुदंड। जैसे मान लो ये स्पाइनल कॉर्ड है, इसके चारों ओर जो हड्डी है ना, वो है आप लोगों का वर्टिब्रल कॉलम। समझ में आ गई बात को? चले आगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, आंसर आप लोग बताएं। बताओ दोस्तों, यहां पर आप लोगों को एक सिंबल दिया गया है, आपको पहचानना है कि ये जो सिंबल है, ये जो प्रतीक है, वो किसका है। अब आप लोग बोलोगे कि सर कार्बन का तो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता सर? कार्बन का सिंबल तो सी होता है। आप लोग बोलोगे सर मरकरी का भी नहीं हो सकता, मरकरी का सिंबल होता है एच जी, सर हाइड्रोजन का होता है एच, गोल्ड की अगर हम लोग बात करें सर गोल्ड का सिंबल होता है ए यू। तो सर ये तो किसी का भी सिंबल नहीं है। दोस्तों ये जो सिंबल आप लोग बता रहे हो ना, ये आपके मॉडर्न टाइम में यूज करे जाने वाले सिंबल है। स्टार्टिंग में जब बहुत ज्यादा एलिमेंट्स यानी तत्वों की खोज नहीं हुई थी तो उसके सिंबल, अ, उसके प्रतीक के लिए जॉन डाल्टन साहब ने कुछ सिंबल दिए। जैसे आपको बताना है ये जो आप लोगों का सिंबल है ये कौन से तत्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, बताइए। तो दोस्तों एक सिंगल सर्किल, उस पे थोड़ा सा आप लोगों का भरा भरा ग्रे सा कलर का, ये आप लोगों का रिप्रेजेंट करता है कार्बन को। Correct answer option number A. आप लोग दोस्तों क्लास नाइन की एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर थ्री आप लोग देखेंगे ना, एटम एंड मॉलिक्यूल, उसमें आप लोगों को ये वाले सिंबल दिए हुए हैं कि जॉन डाल्टन साहब ने कुछ एलिमेंट्स के सिंबल दिए। एटलीस्ट आपको ये तो पता होना ही चाहिए, है ना। जैसे मैं आपको बता दूं, एक सिंगल सर्किल है, उसमें अगर ये डॉट है तो ये आप लोगों का हाइड्रोजन का सिंबल हो जाएगा। दोस्तों एक ये सर्किल है, इसमें मर्सिडीज का जो साइन लग रहा है ये, ये फास्फोरस का हो जाएगा, ठीक है। एक सर्किल है, इसको चार पार्ट में बांट दिया, ये सल्फर का हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों को जो, अ, सिंगल एक सर्किल है तो ये ऑक्सीजन का हो जाएगा, सर्किल में कुछ भरा हुआ है तो ये कार्बन का हो जाएगा। तो आप लोग ध्यान से देखोगे सर्किल में काला सा कलर का है ना, तो ये आपका कार्बन का सिंबल है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। बताएं, आप लोगों से पूछा जा रहा है अगर Fe प्लस प्लस, या मैं इसको क्या बोल सकता हूं, Fe प्लस टू भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों बोला जा रहा है अगर Fe प्लस टू Fe प्लस थ्री में कन्वर्ट हो रहा है तो इस प्रोसेस को आप लोग क्या बोलोगे, क्या बोलोगे बताइए। देखो दोस्तों एक चीज आप लोग ध्यान रखना, पॉजिटिव चार्ज आता कब है, जब भी कोई इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है। जैसे अगर सोडियम एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देगा तो बन जाएगा Na प्लस. समझ में आ गई मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। जैसे कैल्शियम अगर दो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देगा तो ये बन जाएगा Ca प्लस टू. वैसे ही जब कोई इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है तो नेगेटिव चार्ज आता है। जैसे क्लोरीन जब एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा तो क्या आएगा, इस पे एक नेगेटिव चार्ज आएगा। दोस्तों यहां पर पहले दो पॉजिटिव चार्ज थे, अब कितने हो गए, तीन पॉजिटिव चार्ज है। इसका मतलब क्या है कि एक इलेक्ट्रॉन और त्याग दिया, एक इलेक्ट्रॉन और त्याग दिया। तो यहां से यहां में कन्वर्जन कैसे हुआ है? आप लोग बोलोगे सर इलेक्ट्रॉन का त्याग करके। चलो बहुत बढ़िया। अब क्या आप लोगों को पता है ऑक्सीडेशन या ऑक्सीकरण किसको बोलते हैं? बिल्कुल सर, सर जब किसी में ऑक्सीजन जुड़ता है तो हम लोग बोलोगे उसका ऑक्सीकरण हुआ है। क्या बात है सर, जब किसी से ऑक्सीजन हटता है तो उसको बोलते हैं उसका रिडक्शन हुआ है, अपचयन हुआ है। बहुत बढ़िया। और कोई परिभाषा है क्या? बिल्कुल सर, सर जब किसी से हाइड्रोजन हटता है तो हम लोग बोलते हैं उसका ऑक्सीडेशन हुआ है। क्या बात है सर, जब किसी में हाइड्रोजन जुड़ता है तो हम लोग बोलते हैं उसका रिडक्शन हुआ है, अपचयन हुआ है। क्या बात है। और कोई डेफिनेशन है क्या? बिल्कुल सर, जब किसी से इलेक्ट्रॉन हटता है, जब कोई इलेक्ट्रॉन त्यागता है तो हम लोग बोलते हैं उसका ऑक्सीडेशन हुआ है। तो दोस्तों यहां पर इसने एक इलेक्ट्रॉन को त्यागा तभी तो एक और चार्ज आ गया, यानी ये आप लोगों का क्या है, एक प्रकार का ऑक्सीडेशन ही है। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सर पीवाईक्यू है क्या ग्रुप डी 2022 के? दोस्तों ये मैं आपको मिक्स करवा रहा हूं, 2022 के भी है, इसमें एक्सपेक्टेड भी है। आपको 2022 के मैंने अलग से और भी सेशन करवा रखे हैं, आप निश्चिंत रहो, आप मेरे पे छोड़ दो क्या कराना है क्या नहीं, आप लोग बस पढ़ाई पे ध्यान दो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोगों को बताना है। बताइए दोस्तों, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो तनु जलीय घोल होगा या तनु जलीय विलयन होगा उसमें क्या आपको मिलेगा? सर इस तनु का मतलब क्या है? तनु का मतलब है पतला। जैसे मान लो आप लोगों को HCl है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, इसको पतला करने के लिए क्या कर रहे हो आप लोग, इसमें पानी मिला रहे हो, या फिर मैं बोलूं आपने पानी में क्या मिला दिया, HCl मिला दिया। अब दोस्तों जो सॉल्यूशन बना, जो घोल बना, जो विलयन बना, इसमें क्या क्या आपको देखने को मिलेगा ये आपको बताना है। दोस्तों आपको पता है ये एक एसिड है, ये एक अम्ल है। जब भी किसी अम्ल को आप लोग पानी में डालोगे तो क्या होता है सर, वो हाइड्रोजन आयन का त्याग करता है। तो ये क्या करेगा, हाइड्रोजन आयन का त्याग कर देगा, इससे H plus अलग हो जाएगा, Cl माइनस अलग हो जाएगा, ठीक है। अब होता क्या है दोस्तों, ये जो होता है ना वो बहुत ज्यादा अनस्टेबल होता है, बहुत ज्यादा अनस्टेबल होता है। तो अनस्टेबल होगा, किसी से रिएक्शन करेगा तो ये क्या करेगा, पानी से, पानी से क्या कर लेगा, रिएक्शन कर लेगा। तो जब पानी से हाइड्रोजन आयन अभिक्रिया करेगा, सर इसको हाइड्रोजन आयन क्यों बोल रहे हैं? जब भी किसी पे आवेश होता है ना उसको हम लोग आयन बोलते हैं। जैसे इसको आप लोग बोलोगे क्लोरीन आयन, इसको बोलोगे सोडियम आयन, समझ रहे हो? तो इस पे आवेश है ना, इसलिए मैं इसको आयन बोल रहा हूं। तो जब पानी की अभिक्रिया हाइड्रोजन आयन से होगी तो क्या बन जाएगा, H three O plus. दोस्तों इस वाले आयन का नाम क्या है, हाइड्रोनियम आयन। यह आप लोगों से ग्रुप डी 2022 में पूछा गया था कि हाइड्रोनियम आयन का सूत्र क्या है, तो आप लोग बता देंगे ये। तो सॉल्यूशन में आपको क्या मिला जल्दी से बताओ सर। एक तो ये एच थ्री ओ प्लस मिला और साथ में दोस्तों ये सी एल माइनस भी तो है, ये भी तो बैठा हुआ है। तो correct answer option number A हो जाएगा, ठीक है। ये प्लस साइन रह गया दोस्तों गलती से। ओके चलिए बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। दोस्तों ये एएलपी Technician 2018 का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, आसानी से आप लोग कर पाएंगे। बताओ कोई दो वस्तु है आपके पास में जिनका द्रव्यमान का अनुपात आपको दिया हुआ है तीन, ठीक है दोस्तों। कोई पहली वस्तु है जिसका द्रव्यमान मैंने मान लिया m1, कोई दूसरी वस्तु है जिसका द्रव्यमान मैंने मान लिया m2, ठीक है दोस्तों। उनकी गतिज ऊर्जा का भी अनुपात आपको दिया हुआ है, इनके यानी इनके पास में गतिज ऊर्जा है। गतिज ऊर्जा क्या होती है? जब भी कोई वस्तु गति करती है, मोशन करती है, तो उसके पास में जो एनर्जी होती है उसको आप लोग बोलते हो काइनेटिक एनर्जी, यानी गतिज ऊर्जा। तो दोस्तों अगर ये गति कर रही है तो जरूर इसके पास इसका कुछ वेलोसिटी भी होगी, इसकी भी कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगी। तो इसकी वेलोसिटी को v1 मान लिया, इसको v2 मान लिया। तो आपको यही पूछा गया है कि इनकी वेलोसिटी का रेशो क्या है। दोस्तों अगर आपको मास और वेलोसिटी पता हो तो क्या आप उसकी काइनेटिक एनर्जी निकाल सकते हैं कि बिल्कुल काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर. तो इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी? हाफ, इसका द्रव्यमान m1, इसका वेग v1, तो half m one v one square, इसका कितना हो जाएगा half m two v two square, और ये रेशियो आपको दिया हुआ है वन बाई थ्री। तो देखिए दोस्तों वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा, m1 और m2 का रेशियो कितना दिया हुआ है? थ्री दिया हुआ है। तो यहां से क्या हो जाएगा we one square बटे वी टू स्क्वायर। देखिए वन बाई थ्री इधर था ही, ये थ्री था इधर है ना, m one by m two का मान तीन था ना, तीन, तो ये तीन उधर चल, जा, चल जाएगा, तो ये तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तीन इंटू तीन नौ हो जाएगा। तो दोनों साइड जब अंडर रूट लेंगे तो we one square बन जाएगा v one, v two square बन जाएगा we to, और वन बाई नाइन बन जाएगा वन बाई थ्री, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को इसमें सिखाऊंगा, ध्यान से आप लोग देखिए। बताओ, बताइए, एक वस्तु के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वास्तविक प्रतिबिंब बना सकता है? दोस्तों आपको पता है जो भी प्रतिबिंब बनते हैं ना वो दो प्रकार के बनते हैं, रियल इमेज यानी वास्तविक प्रतिबिंब और वर्चुअल इमेज यानी आभासी प्रतिबिंब। दोस्तों एक चीज आप लोग ध्यान रखना हमेशा, कभी कोई गलती नहीं होगी, रियल इमेज यानी वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा कैसा बनता है? इन्वर्टेड बनता है यानी उल्टा बनता है, याद रख लोगे क्या? और जो वर्चुअल इमेज होती है आभासी प्रतिबिंब, वो हमेशा कैसी बनती है? इरेक्ट बनती है, सीधी बनती है। अब चलो मुझे एक चीज बताओ, आप अपने घर, आपके घर में जो मिरर लगा हुआ है, जो प्लेन मिरर है, इसको प्लेन मिरर बोलोगे, स्फेरिकल नहीं बोलोगे, प्लेन, क्योंकि बिल्कुल ऐसे मुड़ा हुआ थोड़ी है, ऐसे मुड़ा हुआ थोड़ी, बिल्कुल प्लेन ही तो है। जब आप इसके सामने खड़े होते हो तो ऐसा थोड़ी कभी उल्टा प्रतिबिंब बनता है आपका। आपका सिर ऊंचा ऊपर है तो इसमें भी, इमेज में भी सिर ऊपर ही रहेगा, आपके पैर नीचे है तो इमेज में भी पैर नीचे रहेंगे, यानी सीधा प्रतिबिंब बन रहा है। तो आप लोग मुझे बता सकते हैं किस प्रकार का प्रतिबिंब है ये? ये वर्चुअल इमेज है, यानी समतल दर्पण के सामने जब भी खड़े होंगे ना हमेशा वर्चुअल इमेज ही बनेगी। चलो बहुत बढ़िया। दोस्तों आप मुझे एक चीज बताइए, जो गाड़ी के साइड में जो मिरर लगा होता है पीछे का व्यू देखने के लिए, वो कौन सा होता है? कॉन्वेक्स होता है, उत्तल दर्पण होता है, वो वो उत्तल दर्पण होता है। दोस्तों क्या आप लोगों को पीछे जो गाड़ी आ रही है वो सीधी नजर आएगी ना?
ऐसे थोड़ी उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है, टायर ऊपर हो गए, ऊपर वाला नीचे हो गया, नहीं, सीधा प्रतिबिंब बन रहा है। इसका मतलब कॉन्वेक्स मिरर भी हमेशा वर्चुअल इमेज ही बनाता है, ध्यान रखिए, ठीक है। तो ध्यान रखो, प्लेन मिरर हमेशा आप लोगों का वर्चुअल इमेज बनाएगा, आभासी प्रतिबिंब बनाएगा। दोस्तों कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल इमेज बनाएगा, आभासी प्रतिबिंब बनाएगा। जो काम मिरर करता है लेंस में वो काम उल्टा करेगा। जैसे अगर कॉन्वेक्स मिरर जो काम कर रहा है, कॉन्केव लेंस वो काम करेगा, यानी कॉन्केव लेंस भी वर्चुअल इमेज बनाएगा, आभासी प्रतिबिंब बनाएगा। तो रियल इमेज कौन बना सकता है? कॉन्केव मिरर, अवतल दर्पण बना सकता है, ठीक है। चलो आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं। और दोस्तों सेशन को यार लाइक कर दिया करो, ऐसे कंजूसी क्यों करते हो आप, हैं? अरे सब कराएंगे सर, ट्रेड का भी क्लास लगा दो यूट्यूब पे, सबका लगा देंगे, टेंशन क्यों लेते हो आप, हैं? जब इतना सिलेक्शन दिए हैं, आप लोगों को पता है, जो भी बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, बार बार बोलने की जरूरत नहीं है, उनको पता है किस प्रकार से मेहनत करी जाती है आपके साथ में। तो हम तो मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है, मैं तो मेहनत कर रहा हूँ, बट मेहनत की जरूरत अब आपको भी है, बिल्कुल डेडिकेटली अच्छे से पढ़ो, ठीक है। चलो दोस्तों, एक तत्व है एक्स, मुझे नहीं पता सर ये एक्स क्या है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, फ्लोरीन है, सोडियम है, मैग्नीशियम है, मुझे नहीं पता। बस मुझे ये पता है कि इस एक्स में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है, पंद्रह है। मतलब इसका कोई एटम होगा पंद्रह, परमाणु होगा, उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है, पंद्रह है। बहुत बढ़िया। न्यूट्रॉन की संख्या दी गई है सोलह। तो बताइए कौन सा तत्व का सही प्रतिनिधित्व है, कौन इसको सही से रिप्रेजेंट कर रहा है। दोस्तों आपको पता है जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही प्रोटॉन होते हैं, तो प्रोटॉन भी कितने होंगे, पंद्रह होंगे। और प्रोटॉन किसको रिप्रेजेंट करता है, एटॉमिक नंबर को, परमाणु क्रमांक को। परमाणु क्रमांक को हम लोग नीचे लिखते हैं, यानी इस तत्व एक्स का परमाणु क्रमांक कितना है, पंद्रह है। ऊपर दोस्तों जो संख्या होती है उसको बोलते हैं मास नंबर, यानी द्रव्यमान संख्या। द्रव्यमान संख्या क्या होती है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या के योग को ही द्रव्यमान संख्या बोलते हैं। तो प्रोटॉन कितने हैं, पंद्रह, न्यूट्रॉन कितने हैं, सोलह, पंद्रह प्लस सोलह इकतीस, यानी द्रव्यमान संख्या कितनी हो गई, इकतीस हो गई। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएं, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, इसका आंसर कौन बताएगा? आप लोगों को क्या बताना है, समतुल्य प्रतिरोध बताना है। समतुल्य प्रतिरोध का मतलब क्या है, इन प्रतिरोध की जगह एक प्रतिरोध निकालना है। अब बहुत जने गलती क्या करते हैं मैं आप लोगों को बता दूं, चलो चलो गलती बाद में बताऊंगा, पहले हम लोग सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मुझे बताइए, क्या जब भी कोई दो प्रतिरोध, एक दो तीन, चार, मतलब दो प्रतिरोध, तीन प्रतिरोध, चार प्रतिरोध एक सीरीज में हो, एक श्रेणी में हो, तो उनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैसे निकालते हो? सर सिंपली सबको ऐड कर लो। पहले वाले का प्रतिरोध अगर आर वन है, दूसरे वाले का आर टू है, तीसरे वाले का आर थ्री है, सर सबको जोड़ लो, बहुत सिंपल तरीका है। लेकिन अगर आप लोग ध्यान से देखोगे, ये 20 ओम, ये 20 ओम, ये 20 ओम एक सीरीज में नहीं है, श्रृंखला में नहीं है, कैसे है? पैरेलल है, समांतर है। तो जब भी कोई तीन प्रतिरोध समांतर में होते हैं, उनका इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं? तो one upon R equivalent is equals to one by R one plus one by R two plus one by R three. तो one upon R equivalent is equals to one by R one. पहला प्रतिरोध कितना है दोस्तों? 20 ओम का, दूसरा भी 20 ओम का, तीसरा भी 20 ओम का। तो one by twenty plus one by twenty plus one by twenty मैं बोल सकता हूं कि थ्री बाई ट्वेंटी। तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट का मान आया थ्री बाई ट्वेंटी, तो आर इक्विवेलेंट का मान कितना आया? ट्वेंटी बाई थ्री आया। अब लोग गलती क्या करते हैं, वो ये बोलते हैं तीनों की जगह एक प्रतिरोध बन गया, बहुत अच्छी बात है। अब वो नया सर्किट बना लेते हैं, ये 20 ओम, ये 20 ओम था, इसकी जगह आपने एक समतुल्य प्रतिरोध बना दिया कितने का? बीस बट्टे तीन ओम का, और एक ये रहा 20 ओम। वो गलती क्या कर देते हैं, वो सोचते हैं ये सीरीज में है, श्रेणी में, बिल्कुल सही सोच रहे हैं, और इनको जोड़ देते हैं, आंसर निकाल देते हैं। अरे क्वेश्चन में ध्यान तो सम, ध्यान से देखो, ए और बी के बीच में पूछा गया है, ए आपका ये रहा, बी आपका ये रहा, इन दोनों के बीच में केवल यही तो प्रतिरोध आ रहा है, तो इससे आपको कोई मतलब ही नहीं है, इससे आपको कोई मतलब ही नहीं है। यानी इनका समतुल्य प्रतिरोध निकालना है और इनका समतुल्य प्रतिरोध कितना हो जाएगा, बीस बट्टे तीन, सॉल्व करोगे सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन आ जाएगा। समझ में आ गया कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तो ये गलती आप लोग बिल्कुल भी ना करें। जैसे देखो बहुत सारे लोग लोगों ने जोड़ दिया, 46.67 बता रहा है कोई, क्या बता रहा है कोई, क्या बता रहा है। तो ये गलती ना करे। क्वेश्चन में देखो ए और बी, तो ए आपका ये रहा, बी आपका ये रहा। अगर आपका ए ये होता, बी ये होता, या मैं बोलता इन दो पॉइंट के बीच में निकालो समतुल्य प्रतिरोध, तो, तो आंसर आपका ये वाला होता। समझ में आ गई? अरे गलती क्लियर है तो एक बार यस लिख दीजिए कि हाँ सर समझ में आ गया, आगे ध्यान नहीं रखेंगे, बस ये ध्यान रखना है आपको, और कोई दिक्कत नहीं होगी आगे। चलो बताओ, <coughs> सॉरी बताओ, क्वेश्चन में आप लोगों को बोला जा रहा है कि इनमें से कौन सा सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है, कौन सा द्वितीयक प्रदूषक है। अब आप लोग बोलोगे सर ओजोन को तो सबसे पहले हटाओ, ये प्रदूषक थोड़ी है सर, ये तो हमारे लिए बहुत अच्छा है, हमको अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से बचाता है। अच्छा, तो बहुत जनों पहले इसको हटा देंगे सर, ये तो पॉल्यूटेंट ही नहीं है। दोस्तों ये पॉल्यूटेंट है। सर कैसे है थोड़ा समझाइए। देखो दोस्तों ये हमारी पृथ्वी है, अर्थ है, आप सभी को पता है।
अर्थ के सराउंडिंग में जहां तक एयर है उसे आप लोग बोलोगे, जहां तक वायु है उसको बोलोगे वायुमंडल यानी एटमॉस्फेयर। ये वायु जो होती है ना जहां पर पाई जाती है अलग अलग प्रकार की पाई जाती है, कहीं पर कौन सी गैस ज्यादा, कहीं पर क्या, कहीं पर ये, तो इसलिए वायुमंडल की अलग अलग लेयर होती है। सबसे पहली लेयर को बोलते हैं हम लोग ट्रोपोस्फेयर यानी क्षोभमंडल। फिर आपका होता है स्ट्रेटोस्फेयर यानी समताप मंडल। अब दोस्तों मेरी बात को ध्यान से समझो, जो ओजोन पाई जाती है ना, ओजोन की लेयर वो कहां पर पाई जाती है? स्ट्रेटोस्फेयर में पाई जाती है। तो अगर यहां पर पाई जा रही है तो वो हमारे लिए अच्छा है। अगर ओजोन यहां पर है ना ट्रोपोस्फेयर में, क्षोभ मंडल में, तो वो एक पॉल्यूटेंट की तरह कार्य करता है, प्रदूषक की तरह कार्य करता है। समझ गए मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? समझ गए मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तो आप ऐसे ओजोन को एलिमिनेट मत करना, ओजोन भी आपका एक पॉल्यूटेंट है। अगर ये ट्रोपोस्फेयर में है, क्षोभ मंडल में है, तो ये आपका एक पॉल्यूशन की तरह वर्क करेगा। ठीक है सर, अब बात करते हैं सर कौन सा द्वितीयक प्रदूषक है। दोस्तों जो पॉल्यूटेंट होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो प्राइमरी पॉल्यूटेंट, एक होता है सेकेंडरी पॉल्यूटेंट। प्राइमरी पॉल्यूटेंट क्या होंगे? जो डायरेक्टली आप लोगों के बनते हैं, जैसे आपने कोई फ्यूल जलाया तो कार्बन डाइऑक्साइड बना, कार्बन मोनोऑक्साइड बना, सल्फर डाइऑक्साइड बना, तो ये हमारे लिए बेकार है ना, ये डायरेक्टली बन रहे ना फ्यूल को जलाने से, तो इसको आप लोग बोलोगे प्राइमरी पॉल्यूटेंट। दोस्तों सेकेंडरी पॉल्यूटेंट क्या होते हैं? कुछ पॉल्यूटेंट अलग से रिएक्शन करके आप लोगों के बन रहे हैं तो उसको सेकेंडरी पॉल्यूटेंट बोलते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं, ये सल्फर डाइऑक्साइड होता है ना, ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करके सल्फर ट्राइऑक्साइड बना लेता है, तो ये भी एक पॉल्यूटेंट है, लेकिन इसको हम लोग बोलोगे सेकेंडरी पॉल्यूटेंट। समझ में आ गया? सिमिलरली दोस्तों यहां पर जो ओजोन है ना, यहां पर जो ओजोन, सॉरी यहां पर जो ऑक्सीजन है ना, जब इस ऑक्सीजन पे, मैं आपको बताऊं, ये जो ऑक्सीजन है ना, यहां पर जो ऑक्सीजन है, यहां पर जब सनलाइट पड़ती है ना तो ये टूट जाता है, अलग-अलग दो ऑक्सीजन में टूट जाएगा। अब ये क्या होता है, काफी अनस्टेबल होता है, तो अगर कोई O2 बचा हुआ है ना तो उसके साथ में रिएक्शन करके क्या बना लेता है, O3 बना लेता है। तो यहां पर O3 कैसे आया ट्रोपोस्फेयर में, O3 कैसे आया ट्रोपोस्फेयर में, O3 कैसे आया, इस ऑक्सीजन से बन के ही आया। और यहां पर O3 एक पॉल्यूटेंट की तरह कार्य कर रहा है, प्रदूषक की तरह कार्य कर रहा है, तो O3 क्या है, एक सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। दोस्तों समझ में आया क्या? अरे समझ में आया क्या? जैसे सर कुछ और एग्जांपल बताइए सेकेंडरी पॉल्यूटेंट के। आपने दोस्तों सुना होगा स्मॉग, ये भी तो एक पॉल्यूटेंट ही है। तो स्मॉग बनता कैसे है सर? स्मोक और फोग से। जो धुआं होता है ना, धुआं और सर्दी का जो फॉग होता है, धुंध होती है, उनसे मिलके स्मोक बनता है। तो स्मोक भी एक सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। सर CO2 भी तो है ना, CO2 आपका प्राइमरी पॉल्यूटेंट है, बिल्कुल पॉल्यूटेंट है लेकिन प्राइमरी पॉल्यूटेंट है, डायरेक्ट बन रहा है, आप लोग लकड़ी जला लो उससे डायरेक्ट बन रहा है आपको, ठीक है। चलिए बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? सर जी बहुत नींद आती है पढ़ते पढ़ते टाइम। राम नारायण मौर्य जी बोल रहे हैं सर बहुत नींद आती है पढ़ते पढ़ते टाइम। जब मूवी देखने जाते हो तब आती है क्या? नहीं सर। क्रिकेट खिलवा लो तब आती है क्या? नहीं सर। दोस्तों के साथ बिठा लो तब आती है क्या? नहीं सर। क्योंकि उस चीज को आप लोग इंजॉय कर रहे हो, इंजॉय कर रहे हो, गलती आपकी नहीं है। पढ़ाई समय नींद इसलिए आ रही है क्योंकि वो आपको अच्छा नहीं लग रहा। अब दोस्तों अच्छा नहीं लग रहा इसके कई कारण है। अब देखो अब अपन यहाँ पर ध्यान देता हूँ ना, मैं पूरे science की लैंग्वेज में एक्सप्लेन करता, डोपामीन वगैरह सब एक्सप्लेन करता, अलग से वीडियो बनाएंगे, इधर आप पढ़ो, आप सब तरीके बता दूंगा कैसे पढ़ना है कैसे नहीं। आ जाओ, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन ऑस्टियोपोरोसिस में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है? दोस्तों ये ऑस्टियोपोरोसिस है क्या? देखो स्टडी ऑफ बोन, हड्डियों के अध्ययन को बोलते हैं ऑस्टियोलॉजी। तो सर ऑस्टियो कुछ बोन से संबंधित है। पोरोसिस, पोर्स का मतलब क्या होता है? छेद। तो अगर आपकी हड्डी में छेद हो जाए ना बहुत सारे, तो उसको बोलेंगे ऑस्टियोपोरोसिस। अब आप लोग बोलोगे सर छेद कैसे हो जाएंगे? दोस्तों छेद का मतलब क्या है, जैसे मान लो आपकी हड्डी है, इसमें बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, कैल्शियम भी बहुत ज्यादा पाया जाता है, फास्फोरस भी पाया जाता है। अगर मान लो कैल्शियम की मात्रा कम हो गई, कैल्शियम की मात्रा कम हो गई, कैल्शियम की मात्रा कम हो गई, तो, तो कुछ इस टाइप का गड्ढे जैसे तो नजर आएगा ना। तो अगर आपके बोन में मिनरल की मात्रा कम होती है, खनिजों की मात्रा कम होती है, चाहे वो कैल्शियम हो फास्फोरस हो, इसकी वजह से आप लोगों को ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। अब दोस्तों ये ऑस्टियोपोरोसिस आप लोग बोलोगे सर इसमें किसी हार्मोन का क्या लेना देना है, हो सकता है मैं कैल्शियम की चीजें कम खा रहा हूं, इसमें हार्मोन क्या करेगा? बिल्कुल करेगा। दोस्तों इसमें आपका इंपॉर्टेंट है पैराथायरॉयड हार्मोन। सर ये हार्मोन क्या करता है समझाइए। देखो पहले तो आप समझाइए, समझिए हार्मोन क्या होता है। दोस्तों हार्मोन एक प्रकार के केमिकल है जो हमारी बॉडी में बनते हैं। हर हार्मोन का अलग-अलग काम है। कोई हार्मोन आपकी दाढ़ी मूछी लेकर आएगा, कोई हार्मोन आपका हार्ट बीट को कंट्रोल करता है, कोई हार्मोन क्या करता है, कोई हार्मोन क्या करता है। वैसे पैराथायरॉयड हार्मोन क्या करता है आपको ये समझना है। पहले तो आप लोगों को ये समझना है ये हार्मोन बनता कहां से है। दोस्तों यहां पर हमारे ग्लैंड पाई जाती है जिसका नाम है थायराइड ग्लैंड, ठीक है। इस थायराइड ग्लैंड को जब उल्टा करके देखोगे, थायराइड ग्लैंड को, जैसे थायराइड ग्लैंड फ्रंट से ऐसे लगेगी, जब इसको उल्टा करके देखोगे ना, इसके पीछे पीछे छोट, इसके पीछे छोटी छोटी चार आपकी ग्लैंड होती है जिसको बोलते हैं पैराथायरॉयड ग्लैंड। इसी से दोस्तों क्या निकलता है, पैराथायरॉयड हार्मोन निकलता है। दोस्तों ये हार्मोन क्या करता है, देखो अगर आपके ब्लड में, देखो दोस्तों ध्यान से समझो, अगर आपके ब्लड में कैल्शियम की क्या हो गई, कमी हो गई, तो ब्लड में कैल्शियम की कमी का होने, देखो जो भी आप लोग भोजन करते हो ना, अल्टीमेटली वो पहले ब्लड में जाता है, फिर ब्लड पूरी बॉडी में घूमता है तो सब अंगों तक ले जाता है। समझ में आ गया? अब देखिए दोस्तों, मान लो आपके ब्लड में कैल्शियम की मात्रा बहुत ज्यादा क्या हो गई, कम हो गई। इसका मतलब क्या है कि आपके पास में बोन के पास में बहुत ज्यादा कैल्शियम स्टोर हो गया, तो उससे कैल्शियम को वापस लेकर आएगा, ब्लड में डालेगा, ठीक है। तो ब्लड में जब कैल्शियम की मात्रा कम हो जाती है तो ये काम कौन करता है, उसको बढ़ाने का काम पैराथायरॉयड हार्मोन करता है। तो ये क्या करता है, And that increases the blood calcium level when the level drop. जब ब्लड कैल्शियम लेवल आपका कम हो जाता है तो ये क्या करता है, बढ़ाता है। कैसे? बोन का थोड़ा सा डीमिनरलाइजेशन करके। अब आप लोग बोलोगे सर ये तो कम कर रहा है। हाँ तो दोस्तों कभी कम करना पड़ता है बोन, आ, आपके बोन में मिनरल्स की मात्रा ज्यादा भी नहीं होनी चाहिए, वरना बोन जो हो जाएगी ना वो हैवी हो जाएगी। तो ऑस्टियोपोरोसिस से कौन सा संबंधित है आप लोगों का? पैराथायरॉयड हार्मोन संबंधित है। जैसे मान लो अगर पैराथायरॉयड हार्मोन बहुत ज्यादा बन गया तो ब्लड में कैल्शियम की मात्रा को बहुत ज्यादा बढ़ा देगा, आपकी हड्डियों के पास तो बचेगा ही नहीं, तो हड्डियों के पास में बचेगा नहीं तो ऑस्टियोपोरोसिस हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे देखिए दोस्तों, ऑप्शन को ध्यान से देखना, आंसर बताना। प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने के लिए जिप्सम को किस तापमान पर गर्म किया जाता है? देखिए दोस्तों प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है, जिप्सम क्या होता है। देखो जिप्सम का ये फॉर्मूला होता है C A S O four dot two H two O. जब आप लोग इसको गर्म करोगे तो इसका डिहाइड्रेशन होगा, निर्जलीकरण होगा, इससे पानी निकलेगा, क्या बच जाएगा? C S O four dot half H two O बच जाएगा, कुछ पानी आपका बाहर निकल जाएगा। तो ये जो बनाना, इसे ही आप लोग बोलते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। अब दोस्तों बात है कितने टेम्परेचर पे गर्म करना पड़ेगा, 100 डिग्री सेल्सियस, 110, 120, तो ये बहुत जन लड़ते रहते हैं। तो लड़ना क्यों है, हम मैंने आपको बोला है पूरा railway का भी ग्रुप डी 2022 का जो पेपर आया ना, पूरा एनसीईआरटी के लाइन बाय लाइन से आया, तो एनसीईआरटी को फॉलो करते हुए चलना है। तो चलिए class ten chemist, class ten, class ten science NCERT का chapter acid base and salt पे जब आप जाओगे, अम्ल क्षार एवं लवण पे आप लोग जाओगे, तो वहां पर साफ बोला जा रहा है on heating gypsum at 373 kelvin, इतने केल्विन टेम्परेचर पे जब जिप्सम को गर्म करोगे ना तो प्लास्टर ऑफ पेरिस बन जाएगा। सर ये केल्विन है, इसको सेल्सियस में कैसे बदले? अगर सेल्सियस को केल्विन में बदलना है तो 273 ऐड कर दो, और केल्विन को अगर आपको सेल्सियस में बदलना है तो उसमें से 273 माइनस कर दो। तो इसमें से जब आप लोग 273 माइनस करोगे तो क्या बचेगा, 100 डिग्री सेल्सियस तो बचेगा। तो correct answer option number D हो जाएगा यार। क्लियर है क्या? अरे सही है क्या, समझ में आ गया क्या? तो अब, अब लड़ने की जरूरत है क्या? 383 होगा, अगर ऑप्शन में यहाँ पर 373 होता तो वो भी सही होता, ठीक है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं। और दोस्तों इस शनिवार सुबह सवा दस बजे मैं क्या कर रहा हूं, जनरल science की एक फाउंडेशन क्लास ले रहा हूं, बड़ी थोड़ी क्लास होगी, काफी मजा आप लोगों को आएगा। और दोस्तों संडे को आपने बोला था सर मैथ्स रीजनिंग इनकी भी लगाओ, लो दोस्तों रीजनिंग की क्लास भी मैंने लगा दी। संडे को आप देखना पूरा ग्राफिक्स के साथ पढ़ाएंगे सर, एनिमेशन के साथ पढ़ाएंगे, मजा आ जाएगा रीजनिंग पढ़ने में आपको, ठीक है। आ जाओ दोस्तों, दूध को दही में बदलने पर निम्नलिखित की मात्रा बढ़ने से इसके पोषण में सुधार होता है। जैसे मैं आपको बोलूं कि यार दूध है और दही है, मैं क्या खाऊं?
किसमें पोषण की मात्रा ज्यादा होगी? अब यह डिपेंड करता है आप लोगों को चाहिए क्या, आपको चाहिए क्या। अगर आपको कार्बोहाइड्रेट ज्यादा चाहिए या आपको फैट ज्यादा चाहिए या आपको प्रोटीन ज्यादा चाहिए, आपको विटामिन ज्यादा चाहिए, उस पर डिपेंड करेगा। आप लोग दूध पे जाओ, दही पे जाओ। दोस्तों आपका मेजर डिफरेंस क्या होता है दूध और दही में? सर ये खट्टा होता है, क्यों होता है? देखो दोस्तों, दूध में कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है जिसका नाम है लैक्टोज कार्बोहाइड्रेट। तो जब आप लोग दूध को खुले में छोड़ोगे या फिर मैं बोलूं दूध में थोड़ा सा आपने दही डाल दिया, तो उस दही में बहुत अधिक मात्रा में बैक्टीरिया पाए जाते हैं। उन बैक्टीरिया का नाम है लैक्टोबैसिलस। ये क्या करते हैं, इस लैक्टोज को बदल देते हैं लैक्टिक एसिड में, जिसकी वजह से दूध खट्टा हो जाता है, दही बन जाता है। दूसरी बात मैं आपको बताऊं दोस्तों, दही में जो ये विटामिन बी ट्वेल्व है ना, इसकी मात्रा काफी ज्यादा होती है किससे, दूध के मुकाबले। तो आप लोग दो चीज याद रखिएगा, इसमें आप लोगों का विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा ज्यादा होती है दही में दूध के मुकाबले। और ये हो क्यों पाता है, क्योंकि जो जब दूध में आप लोग बहुत सारे थोड़ा सा दही डाल रहे हो तो दही में बहुत सारे बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व की संख्या को बहुत ज्यादा बढ़ा देते हैं, साथ में लैक्टोज जो था उस दूध में उसको लैक्टिक एसिड में बदल देते हैं। ठीक है, ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएं। सर आज तक सबसे कम एज का एएलपी कितने साल का है? मैं अभी 18 साल का हूं, मैं एएलपी बन जाऊंगा तो मुझे कुछ मिलेगा क्या? दोस्तों जिस प्रकार से आपकी हरकतें लग रही है, लग तो नहीं रहा। सबसे छोटा तो लगता है आप मिस कर दोगे, सबसे बड़ा जरूर बन सकते हो। बेटा मैं जा रहा हूं, एएलपी का एग्जाम है मेरा, <coughs> मेरी लाठी दे। कमेंट मत करो, पढ़ लो इधर। सबसे कम उम्र का एएलपी। आ जाओ, ऑक्सीजन के एक परमाणु का द्रव्यमान क्या है? दोस्तों जैसे आपको पता है परमाणु कितना छोटा होता है, इतना छोटा होता है हम आंखों से देख भी नहीं सकते। तो अगर मैं आपको बात करूं, ऑक्सीजन का एक एटम लिया आपने तो उसका द्रव्यमान कितना होगा? 10 किलो, 20 किलो, 2 ग्राम, 4 ग्राम, 5 ग्राम, 10 ग्राम, 18 ग्राम, कितने ग्राम का होगा? सर कैसे पता लगाए, कैसे लगाए? अभी लगाते हैं, टेंशन मत लो। देखो दोस्तों ऑक्सीजन को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, क्या ऐसे करते हैं क्या? दोस्तों जो नीचे जो लिखते हैं उसको बोलते हैं परमाणु क्रमांक, एटॉमिक नंबर, और ऊपर जो लिखते हैं उसको बोलते हैं मास नंबर यानी द्रव्यमान संख्या। ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे मैं आपको बोलूं कार्बन को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसे करते हैं। बहुत बढ़िया। अब दोस्तों होता क्या है, प्लीज मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझिए। ऊपर जो संख्या लिखी हुई है अगर आप लोग उसके आगे लगा दो ग्राम, उसके आगे लगा दो ग्राम, तो वह क्या बन जाता है, मोलर द्रव्यमान यानी molar mass. Sir molar mass क्या होता है, मोलर द्रव्यमान क्या होता है? एक मोल, एक मोल परमाणु का एक मोल परमाणु के द्रव्यमान को हम लोग बोलते हैं मोलर द्रव्यमान। तो ऑक्सीजन का मोलर द्रव्यमान क्या होता है? ऊपर जो संख्या है उसके आगे ग्राम लगा लो, तो सर 16 ग्राम इसका मोलर द्रव्यमान बन गया है। इसका मतलब एक मोल अगर आप लोग ऑक्सीजन के परमाणु लोगे उसका द्रव्यमान होगा 16 ग्राम। और सर एक मोल का मतलब क्या होता है? एक मोल का मतलब होता है ये, जैसे दर्जन का मतलब 12 होता है ना, वैसे मोल का मतलब होता है ये। तो 6.023 इंटू टेन की पावर 23, इतने सारे एटम्स का द्रव्यमान है 16 ग्राम। तो एक एटम का कितना हो जाएगा? 16 बटे six point zero two three into ten की पावर 23 ग्राम। इतना हल्का होगा। देखो ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चले आगे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताओ। देखो अभी मैंने आप लोगों को निकालना बताया, गलती मत करिएगा दोस्तों। ये यूरेनियम को रिप्रेजेंट करने का तरीका है, आपको बताना इसमें इलेक्ट्रॉन कितने होंगे। तो नीचे जो लिखा होता है उसको बोलते हैं एटॉमिक नंबर, यानी परमाणु क्रमांक। यूरेनियम का परमाणु क्रमांक कितना है? 92 है। परमाणु क्रमांक क्या रिप्रेजेंट करता है? प्रोटॉन की संख्या, यानी यूरेनियम के परमाणु में, एटम में प्रोटॉन कितने होंगे? 92। तो जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं। प्रोटॉन 92 तो इलेक्ट्रॉन भी 92। दोस्तों ऊपर जो संख्या होती है वो किसको रिप्रेजेंट करती है? मास नंबर, द्रव्यमान संख्या। और द्रव्यमान संख्या क्या होता है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या का योग। तो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या का योग है 235। तो न्यूट्रॉन कितना हो जाएगा आप लोगों का? आ, 235 में से माइनस कर लो 92, ये हो जाएगा 143। तो यानी यूरेनियम का अगर एक एटम लोगे, परमाणु लोगे, तो उसमें इतने प्रोटॉन होंगे, इतने इलेक्ट्रॉन होंगे, इतने न्यूट्रॉन होंगे। अब 92 देखते ही आप कूदोगे ऐसे, एग्जामिनर कूदेगा ऐसे। क्यों कूदेगा? देखो सबने गलत दे दिया ना, सबने गलत दे दिया, एक भी बच्चा सही आंसर नहीं दे रहा। क्यों दोस्तों? ध्यान रखो, एटम जो होता है ना, परमाणु, एटम के बीच में होता है न्यूक्लियस यानी नाभिक। तो एटम के जितने भी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं ना, वो सारे इधर ही रहते हैं। फिर सर इलेक्ट्रॉन कहां पर रहेगा? इस न्यूक्लियस नाभिक के चारों ओर कक्षा होती है, उसमें मिलेंगे आपको इलेक्ट्रॉन। तो आप लोगों से बोला जा रहा है नाभिक में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। दोस्तों एटम में, परमाणु में चाहे कितने ही इलेक्ट्रॉन क्यों ना हो, वो सारे के सारे न्यूक्लियस के बाहर मिलेंगे। न्यूक्लियस के अंदर कभी भी इलेक्ट्रॉन नहीं होता, केवल प्रोटॉन और न्यूट्रॉन अंदर रहते हैं। तो correct answer option number D हो जाएगा। ठीक है, वैसे मैं इस नाभिक को देखते ही मैं जीरो टिक कर देता, लेकिन मैं थोड़ा सोचा बनाते हैं माहौल बनाते हैं। अरे बन रहा है नहीं बन रहा माहौल? बन रहा है ना, बस पढ़ाई करो डेली सुबह सवा दस बजे आ जाओ। ये देखो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दोस्तों, ये क्वेश्चन है ना कम से कम ग्रुप डी में 8 से 9 शिफ्ट में पूछे गए हैं। कौन से क्वेश्चन? मेटल की पानी की रिएक्शन वाले क्वेश्चन और मेटल की एसिड की एसिड के साथ में रिएक्शन वाले क्वेश्चन। सर जैसे क्या क्या पूछे गए, आ जाओ मैं बताता हूं दोस्तों। एक क्वेश्चन तो ये पूछा गया कि जब भी कोई मेटल की रिएक्शन किसी एसिड से करवाओगे तो कौन सी गैस बनती है? दोस्तों ध्यान रखेंगे हाइड्रोजन गैस बनती है। साथ में एक सॉल्ट भी बनता है, लवण भी बनता है। सर कोई एग्जांपल बताओ ना यार। देखो टेंशन मत लो, सब बताऊंगा। जैसे दोस्तों जिंक है, इसकी रिएक्शन करवाई आपने हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, तो ये आपका बनता है zinc chloride plus hydrogen gas, ठीक है, इसको बैलेंस कर दिया मैंने। अब मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन ये है कि हाई एच सी एल की रिएक्शन मैं कौन से मेटल से जब करवाऊंगा ना तो हाइड्रोजन गैस नहीं मिलेगी, या मैं बोलूं कोई रिएक्शन नहीं होगी, इसका पता कैसे लगाए? प्यारे दोस्तों आप लोग ध्यान से देखो, पहले सारा का सारा ध्यान आप लोग इस वाली रिएक्शन पे रखो। इस वाली रिएक्शन में हुआ क्या है आप मुझे बताओ। सर क्लोरीन के पास में बैठा था हाइड्रोजन, क्या बैठा था ना? जिंक ने क्या किया, हाइड्रोजन को बोला ए हट टू हट, मैं बैठूंगा क्लोरीन के साथ में, तो हाइड्रोजन को हटा दिया और खुद बैठ गया क्लोरीन के साथ में। बोलो हाँ या ना? ये काम कब हो सकता है? जब हाइड्रोजन से ज्यादा शक्तिशाली हो ये जिंक, क्योंकि अगर जिंक ज्यादा शक्तिशाली नहीं होता तो ये हाइड्रोजन को हटा ही नहीं पाता। तो ऐसे मेटल जो हाइड्रोजन से ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, हाइड्रोजन से ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, वो तो क्या करेंगे, रिएक्शन कर लेंगे, उस एसिड से हाइड्रोजन को अलग कर देंगे। तो कौन कौन से मेटल्स होते हैं जो रिएक्टिव होते हैं हाइड्रोजन से ज्यादा? पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम, बहुत सारे हैं। कुछ मेटल ऐसे होते हैं जो हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव होते हैं, जैसे कॉपर, सिल्वर। अब देखो ऑप्शन में क्या दिया हुआ था, ऑप्शन नंबर सी क्या है ये, सिल्वर। सिल्वर का सिंबल होता है एजी। तो जब सिल्वर की रिएक्शन आप लोग एचसीएल से करवाओगे तो कोई रिएक्शन ही नहीं होगी। सर क्यों नहीं हुई? क्योंकि सर हाइड्रोजन बैठा था क्लोरीन के साथ में। अगर सिल्वर चाहता है कि हाइड्रोजन को हटा पाऊं तो सिल्वर को ज्यादा रिएक्टिव होना पड़ेगा, जबकि सिल्वर तो बेचारा बहुत कम रिएक्टिव है, तो ये कर नहीं पाएगा, ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों समझ में आया, चीजें रटे मत। सर आप मेरी, आप में ऐप में लाइव क्लास होता है, अभी कोर्स लेना है, अभी लास्ट में बताऊंगा मैं कोर्स का भी इधर पढ़ू, ठीक है। समझ में आ गई बात को, क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। क्वेश्चन में आप लोगों को बोला जा रहा है 1000 माइक्रोन जो होता है ना वो किसके बराबर होता है। अब सर ये माइक्रोन क्या होता है सर मुझे तो पता ही नहीं। कोई बात नहीं, एक बार ट्राई तो करो। मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान रखो, एक माइक्रोमीटर को ही हम लोग क्या बोलते हैं, एक माइक्रोन बोलते हैं। मैंने क्या बोला फिर से बोलो, एक माइक्रोमीटर को ही क्या बोला जाता है, एक माइक्रोन बोलते हैं। और सर माइक्रोमीटर का मतलब क्या होता है, माइक्रो का मतलब होता है दस की पावर माइनस छह, यानी दस की पावर माइनस छह मीटर को ही क्या बोला जाता है, एक माइक्रोन बोला जाता है। लेकिन आपसे क्या बोला जा रहा है, एक हजार माइक्रोन, एक हजार माइक्रोन, एक हजार माइक्रोन या एक हजार माइक्रोमीटर, माइक्रोमीटर को ही माइक्रोन बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक हजार को मैं क्या लिख दूं, दस की पावर तीन, माइक्रो का मतलब होता है दस की पावर माइनस छह, तो इतने मीटर हो गए। 10 की पावर, अब देखो बेस जब सेम होता है, आधार जब समान होता है तो घातें जुड़ जाती है ना, तीन में माइनस छह जोड़ के तो माइनस तीन बचेगा, तो 10 की पावर माइनस तीन मीटर आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है क्या? समझ में आ गई बात को? कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है सर, आगे चलिए। डेली सुबह सवा दस बजे जुड़ जाओगे, सिलेक्शन लेना है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। रोना मत बाद में कि सर मेरा एग्जाम बहुत खराब गया, सर मेरा ये हुआ। देखो मैं आपको फिर से बता देता हूं, अगर आप लोगों की तैयारी अच्छी है, सीरियसली मैं आप पढ़ रहे हो ना, कोई नहीं रोक सकता सिलेक्शन, चाहे कोई सा भी एग्जाम हो आप लोग। अब आप पढ़ ही नहीं रहे यार, एक बार सिलेबस पढ़ते नहीं हो आप लोग, देखते नहीं हो science है क्या, बस चार science की क्लास चल के अपने आप को समझ लेता हूँ, मैं science पढ़ के आता हूँ, मैं सब 200 क्वेश्चन पढ़ के आता हूँ, मैं टॉप 200 क्वेश्चन, कुछ भी नहीं होगा टॉप 200 से, एक एक चीज समझनी पड़ेगी, ठीक है। क्योंकि तब तो मैं आपके साथ मेहनत कर रहा हूं तो मुझे भी तभी मजा आना चाहिए जब आप मेरे साथ मेहनत करो, तभी मजा आता है दोनों साइड से यार। सुपरसोनिक प्लेन जो होता है ना, वो किस स्पीड से चलता है? देखिए दोस्तों होता क्या है, जैसे अगर हम लोग बात करें एयर में साउंड की स्पीड कितनी होती है, 344 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। दोस्तों आप मान लो गति कर रहे हो, आपकी स्पीड क्या होगी सर? मुश्किल से मान लो आधा मीटर पर सेकंड, चलो सर बहुत फास्ट भाग रहा हूं मैं 1 मीटर पर सेकंड, मतलब साउंड की स्पीड से तो हमेशा आपकी स्पीड कम ही होगी। लेकिन दोस्तों बहुत सारे प्लेन है जो बहुत तेज स्पीड से गति करते हैं, साउंड की स्पीड से भी ज्यादा। तो दोस्तों किसी वस्तु की चाल साउंड की स्पीड की चाल साउंड की स्पीड से ज्यादा है या कम है या बराबर है, इस चीज के लिए हमने क्या करा है, एक टर्म निकाला है मैक नंबर। मैक नंबर यानी मैक संख्या। दोस्तों मैक नंबर किसको बोलते हैं? किसी वस्तु की चाल बटे साउंड की चाल। तो अगर मान लीजिए आपकी स्पीड कम है, साउंड की स्पीड ज्यादा है, तो आपका मैक नंबर क्या होगा, एक से कम आएगा। तो जब कोई, जब किसी का मैक नंबर एक से कम होता है तो हम लोग बोलते हैं उसकी स्पीड कैसी है, सबसोनिक स्पीड है। दोस्तों अगर आपकी स्पीड साउंड की स्पीड के बराबर है तो मैं बोलूंगा कि मैक नंबर एक आएगा, मैं बोलूंगा आपकी स्पीड कैसी है, ट्रांसोनिक है। दोस्तों अगर आपकी स्पीड साउंड की स्पीड से भी ज्यादा है तो मैक नंबर एक से ज्यादा आएगा, तो हम मैं बोलूंगा आपकी स्पीड है सुपरसोनिक। तो अगर कोई सुपरसोनिक स्पीड से जा रहा है, इसका मतलब क्या है, साउंड की स्पीड से ज्यादा की स्पीड से वो चल रहा है, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताओ, बताओ समुद्र के पानी से कौन सी धातु निकाली जाती है? सर समुद्र के पानी में तो बहुत ज्यादा नमक पाया जाता है, यानी नमक का फॉर्मूला क्या है, NaCl। सर इस सोडियम क्लोराइड से सर मैं बहुत सारी सोडियम निकाल सकता हूं क्या? बिल्कुल निकाल सकते हो, लेकिन चक्कर ये है कि ऑप्शन में सोडियम नहीं दिया हुआ।
तो और क्या पाया जाता है समुद्र के पानी में? सर समुद्र के पानी में बहुत अधिक मात्रा में जैसे सोडियम क्लोराइड पाया जाता है, वैसे मैग्नीशियम क्लोराइड भी बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो मैग्नीशियम क्लोराइड से क्या आप लोग मैग्नीशियम निकाल सकते हो क्या? बिल्कुल निकाल सकते हो। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सर इस मेथड को, इस प्रोसेस को क्या बोलोगे अगर मुझे मैग्नीशियम क्लोराइड से मैग्नीशियम निकालना है? दोस्तों इस प्रोसेस का नाम है डाउ सी वाटर प्रोसेस। इस प्रोसेस में होता क्या कैसे है, जैसे आपको वो क्लोर अल्कली प्रोसेस आपने देखा है, मैंने आपको पढ़ाया था, आप यूट्यूब पे डालना chlor alkali process Neeraj sir science magnet, है ना, मैंने छोटा सा वीडियो बना रखा है क्योंकि ग्रुप डी में पांच से सात क्वेश्चन आए थे उससे, ठीक है। तो यहाँ उसी टाइप का है, यहाँ पर आप लोगों के क्या होंगे, एनोड होंगे, कैथोड होंगे, फिर ऐसे करंट पास करवा के ये बनाया जाता है। देखो ये मैग्नीशियम आपका कैथोड में मिल जाता है। ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बस ये समझो कि भैया समुद्र के पानी में सोडियम क्लोराइड के साथ में मैग्नीशियम क्लोराइड की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, तो हम लोग बेसिकली सोडियम भी निकाल सकते हैं, मैग्नीशियम भी आप लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ध्यान से देखो, एलपी सीबीटी वन दो हजार अट्ठारह का ये क्वेश्चन है, ठीक है, आराम से देखो दोस्तों। चार किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु क्षैतिज दिशा में, ठीक है, एक वस्तु थी जिसका द्रव्यमान कितना था, चार किलोग्राम, कहां जा रही है सर? हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जा रही है। आ, किस वेग से जा रही है सर? पांच मीटर पर सेकंड के वेग से जा रही है। क्या बात। लेकिन मैं चाहता हूं कि इसका वेग पांच नहीं हो, इसका वेग कितना हो जाए, दस हो जाए। तो आपको कुछ मेहनत करनी पड़ेगी, आपको कुछ वर्क करना पड़ेगा, आपको कुछ एनर्जी देनी पड़ेगी। कितनी एनर्जी आपको देनी पड़ेगी, क्वेश्चन में यह पूछा गया है कितना वर्क करना पड़ेगा। दोस्तों जब मैं इसको धक्का लगाऊंगा, इस पर वर्क करूंगा, तब इसकी वेलोसिटी बढ़ेगी ना। तो कितना वर्क करूं सर, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। दोस्तों वर्क क्या है, एक प्रकार की एनर्जी तो है, ऊर्जा ही तो है। तो मैं बोल सकता हूं ना, आपने जब वर्क करा इस पे तो आपने इसकी एनर्जी बढ़ा दी। बोलो, बोल सकता हूं क्या? बिल्कुल बोल सकते हो। तो आप बेसिकली ये देख लो इसकी एनर्जी में कितना चेंज आ गया, इसका मतलब आपने उतना वर्क कर दिया। पहले एनर्जी कितनी थी, जब भी कोई वस्तु गति करती है, मोशन करती है, उसके पास में काइनेटिक एनर्जी होती है। तो पहले एनर्जी कितनी थी, फॉर्मूला क्या होता है काइनेटिक एनर्जी का, हाफ एम वी स्क्वायर। तो वन बाई टू, एम का मान था चार, वी का मान था पांच, पांच का स्क्वायर पच्चीस, चार बटे दो, दो, पच्चीस इंटू दो पचास। पहले एनर्जी थी पचास जूल, बाद में कितनी हो गई, हाफ एम, एम का मान कितना है चार, वेग का मान दस, दस का स्क्वायर सौ, तो चार बटे दो, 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 सौ इंटू दो, दो सौ। अब एनर्जी हो गई दो सौ जूल। तो एक्स्ट्रा डेढ़ सौ जूल कहां से आई, क्योंकि हमने इतना वर्क करा है, इतना कार्य करा है। दोस्तों समझ में आया क्या? देखो जितने भी न्यूमेरिकल है ना science के, बहुत आसानी से आप लोग सॉल्व कर सकते हो, रटा मत करो आप लोग, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन आज का आपकी स्क्रीन पे आंसर आप लोग बताएं।
बताना है। और इसके बाद में एक इंपॉर्टेंट अनाउंस करूंगा मैं आपकी फ्री क्लासेज का, ध्यान से देखिएगा। देखो दोस्तों, आपको पता है जैसे साउंड जो होता है ना वो एक वेव, तरंग के रूप में आगे चलता है, ठीक है। हर साउंड की अपनी अपनी पिच भी होती है दोस्तों। जिस साउंड की पिच कम होती है वो आवाज कैसी होती है, मोटी होती है। जिस साउंड की पिच ज्यादा होती है वो आवाज कैसी होती है, पतली होती है। जैसे महिलाओं के साउंड की पिच क्या होती है, ज्यादा होती है, इस वजह से उनकी आवाज थोड़ी सी शार्प होती है, ठीक है। पुरुषों की अ भाई क्या कर रहा है, चल रहा है क्या, तो हमारे साउंड की पिच कम होती है इसलिए आवाज मोटी होती है, ठीक है। लेकिन ये पिच डिपेंड किस पे करती है दोस्तों, पिच डिपेंड करती है फ्रिक्वेंसी पे। सर फ्रिक्वेंसी क्या होता है, एक सेकंड में कितनी साइकिल पूरी कर रही है। जैसे सुना होगा ना आपने, इसकी फ्रिक्वेंसी बीस हर्ट्ज है, इसकी पच्चीस हर्ट्ज है। तो जिस साउंड की फ्रिक्वेंसी ज्यादा होती है उस साउंड की पिच भी क्या होती है, ज्यादा होती है। तो हाई पिच का मतलब हाई फ्रिक्वेंसी, लो पिच का मतलब लो फ्रिक्वेंसी। पहली बात समझ में आ गई दोस्तों। ये जब कोई भी वेव जाती है ना तो ये इसकी मेन पोजीशन हो गई ना, माध्य स्थिति, इससे कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। तो मीन पोजीशन से मैक्सिमम कितना ऊपर जा रही है या मीन पोजीशन से मैक्सिमम कितना नीचे आ रही है, इसी बोलते हैं एम्पलीट्यूड यानी आयाम। तो जिस साउंड का एम्पलीट्यूड ज्यादा होता है, जिन तरंगों का, वो आवाज आपको वो बहुत लाउड साउंड होगा। तो हाई एम्पलीट्यूड का, लार्ज एम्पलीट्यूड का मतलब लाउड साउंड, स्मॉल एम्पलीट्यूड का मतलब फेंट साउंड यानी कम धीमी ध्वनि, ठीक है, समझ में आ गया। तो ए आप लोग जोड़ो आर से, बी आप लोग जोड़ो एस से, सी आप लोग जोड़ो पी से, डी आप जोड़ो क्यू से। दोस्तों ये क्या है, शनिवार सुबह सवा दस बजे रेडी रहना। वैसे तो डेली सुबह सवा दस बजे हमारा प्रैक्टिस सेट चल रहा है दोस्तों। सुबह सवा दस बजे जनरल science की फाउंडेशन क्लास होगी, मजा आ जाएगा आप लोग जब पढ़ोगे, ठीक है। सुबह सवा दस बजे यूट्यूब पे। और जैसे आप लोग बहुत ज्यादा बोलता है कि सर जैसे आपने पेड़ में लगा रखा है पूरा मैथ्स रीजनिंग जीके, सर यूट्यूब पे भी लाओ। दोस्तों रीजनिंग की क्लास संडे सुबह सवा दस बजे फाउंडेशन क्लास है, पूरा ग्राफिक्स के साथ में आप लोगों को पढ़ाया जाएगा, एनिमेशन के साथ में आपको पढ़ाया जाएगा, मजा आप लोगों को आ जाएगा दोस्तों। ये मेरा प्रयास है। अब बात करते हैं सर जनरल science हम लोग जो पढ़ रहे हैं। दोस्तों जनरल science का बिल्कुल फाउंडेशन कोर्स अवेलेबल है, बिल्कुल डिटेल में फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी एनवायरनमेंट। मैं आप लोगों को बता दूं यहाँ पर हर टॉपिक का डिटेल है, एक्सप्लेनेशन है। आपको एक टेस्ट सीरीज भी फ्री दी जा रही है इसके साथ में, जिसकी प्राइस है दो सौ निन्यानवे, लेकिन अलग से पे करने की जरूरत नहीं है। कोर्स परचेज करोगे टेस्ट सीरीज आपको फ्री मिल जाएगी। कंटेंट बाइलैंग्वेज है, इंग्लिश हो हिंदी हो, हर क्लास की पीडीएफ मिलेगी। कंटेंट आप लोग देख सकते हो दोस्तों, पूरा प्रॉपर फ्लो चार्ट के साथ में समझाया जा रहा है, ठीक है, कि मेटल नॉन मेटल, मेटल और में डिफरेंस क्या होता है, आप लोग जाके देखो आप लोग, ठीक है दोस्तों। आप चाहे केमिस्ट्री हो फिजिक्स हो, सब कुछ आप लोगों को ऐसे पढ़ाया जाता है। सर सीबीटी टू में जो बेसिक science एंड इंजीनियरिंग जो पूरे चालीस मार्क्स का आता है सर, उसका क्या करा जाए दोस्तों, उसका भी आप लोगों का कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है। अभी मात्र मात्र आप लोगों को सात सौ निन्यानवे रुपए में वो मिल रहा है। वहां पर भी आप लोग देख लो, चाहे इंजीनियरिंग ड्राइंग हो चाहे लीवर एंड मशीन हो, प्रॉपर इस तरीके से मैंने आप लोगों को सब कुछ पढ़ाया है, जाके आप लोग देख लो, डेमो क्लासेज अवेलेबल है, समझ में आए तो ज्वाइन करो, सीधी सी बात है यार, ये आप लोग देख सकते हो।
देखिए, ठीक है, आप लोग देख सकते हो, आपसे छुपाना कुछ है ही नहीं। अरे जिन भी बच्चों ने ज्वाइन किया, क्या ऐसे ही पढ़ाया जाता है क्या? ऐसे ही पढ़ाया जाता है कि कुछ अलग तो नहीं बता रहा मैं? तो आप लोग science magnet app इंस्टॉल करो, कोर्स में आप लोगों को जाओगे सारे कोर्स आपको मिल जाएंगे। बाय नाउ कर लीजिएगा, जनरल science का फाउंडेशन और बेसिक science एंड इंजीनियरिंग का, ठीक है। कोई भी समस्या आ रही है इस नंबर पे आप लोग संपर्क कर सकते हो, 7374019437, ठीक है। समझ में आ गई बात को? Thank you so much, take care, bye bye, अपना ध्यान रखिए। इसकी PDF आपको Telegram channel science by Neeraj sir पे मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल रखा है Telegram का।